पूरी तरह मिस्स किया वहाँ निराश लग रहे हैं वहाँ मेरी माने तो अब मैं आपको खुश किसमत समझें जो अब एक टीस पर ही खड़े हैं ओ ऐसा लगता है केम को देखा ही नहीं वहाँ बिल्कुल भी जरूरत नहीं थी अहाँ ये शौर्ट खेलने की लगता है अपनी एकाव रदा खुब गहे बहुती बढ़िया शौर्ट पोथी बढ़ा सिक्स जाने जाते हैं ये बल्ले बास ऐसे शौर्टों के लिए और जब पॉम में हो तो इन्हें रोपना ना मुम्किन होता है जिस तरह की शौर्ट पिच बॉलिंग के लिए जाने जाते हैं ये गेन बास अकसर बल्ले बास बैक फुट पे ही खेलने की कोशिश में अपनी विकेट गवा देते हैं उठा के खेल दिया है गैप में गई और ये बैतरीन चौका फील्डिंग में परिवर्तन बहुत ही बढ़िया टाइमिंग और शॉर्ट सेलेक्शन का प्रदर्शन कर रहे हैं यहां लेकिन थोड़ा समल के ले में हैं वभी पारी खेले का पूरा मौगा है कहीं उसे दवा न पठे फील्डिंग में परिवर्तन एक बार मारा है क्या वो दोबारा मार पाएंगे बहतरी इन शॉर्ट गेंज सीमा रिखा के बाहर और चार रण एसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहां जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म ओफ इस लाइफ वाह क्या बात है शॉर्ट गेंज बास के पूरे अकड को चकना चूर करती हुई छे रण फील्डिंग में परिवर्तन उठा दिया है छे रण जैसे ही बैट पे लगी थी कोई दो राए नहीं था कोई सदेह नहीं था कि यह छे रण है बोलिंग में परिवर्तन तेज गेंदबास को लाया जा रहा है इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूज और नियंतरन के साथ गेंदबाजी करनी होगी यहां और यह चार रण खूपसूरब तक्नीक का प्रदर्शन फील्डिंग में परिवर्तन बहुत ही आकरामक बल्लेबास है यह विशो क्रिकेट में यह बॉल तो लगी होगी होगी ओ बहुत ही भैदरीन कप्तानी यहां इसे कहते हैं होमवग करके आना बल्लेबास को देखते हुए कवर्स पर फील्डर लगा दिया है खनेक करने में नाकाम पुल तरह मिस किया बिल्कुल भी जरूरत नहीं थी यहां यह शोट केलने की लगता है अपनी एक अपर तक हो बैठे हवा में उठा तिया है और यह छे रन कोई मौका नहीं था वहां फील्डर के पास और वो सिर्फ बॉल को जाते हुए देख सकते थे चलिए देखते हैं कि अगली गें स्टेडियम के कौन से हिस्से में जा गिरेगी दिल्कुल चक्ना खागे है वहां रंडेट बढ़ानी के कोशिश में निराश लग रहे है वहां मेरी माने तो मैं आपको खुश किसमत समझे है जो बेक्वीज नहीं खड़े है उता के खेल दिया है शांदार बल्ले बाजी और यह छे रन ओ बहुत ही भैदरीन कप्तानी यहां इसे कहते हैं होमवर्क करके आना बल्ले बास को देखते हुए कवर्स पे फिल्डर लगा दिया है लाइन और लेंट माप में तो एक सेकंड नहीं लगाते है यह बहुत ही बढ़िया सिक्स फिल्डिंग में परिवर्तन ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहां जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म ओफ इस लाइफ वाह क्या बात है अब जो इन्होंने अपनी सेंचुरी पूरी कर ली है यहां पे इनके पास एक मौका है एक और बड़ा स्कोर बनाने का यह एक ऐसे बल्ले बाज है जो ग्राउंड के किसी भी कोने में मार सकते हैं चलिए देखते हैं अगली गेन कहां मारेंगे वाल हवा से बाते करती ही सीधा बाउंडरी लाइंग के पार छे रंड बल्ले से निकलते ही अपनी किसमत लिखवा गई थी यह गेन बहुत जादा रंड दे चुके हैं इस ओवर में ये एक अच्छे कप्तान की निशानी है कि वो अपनी गेनबाज को कॉन्फिडेंस दे रहे हैं बहतर गेनबाजी के लिए फील्डिंग में परिवर्दन दर्शक इनके दिवाने हैं और क्यों नहों इतना खुल के खेलते हैं मानों हर बॉल पे चक्का मार देंगे बहुती बड़ी अताल मेल दोनों बल्लेवाजों की बीच में अच्छी रन्नी मिट्विन दिविकेट्स नजाकत से खेल दिया है सिंगल के लिए जो मदद इस गेनबास को इस शोर से मिली है जायज है कि ये उनका फेवरेट एंड होगा और ये शॉट पस एक रह नहीं मिकला पाए झाल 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 झाल